हेलो दोस्तों, मैं विकास कुमार आपका स्वागत करता हूं एक नए वीडियो के साथ, जिसमें मैं एक प्रॉपर गाइड करूंगा कि आपको blogging कैसे और कहां से शुरू करना है, कहां से सीखना है। बहुत लोगों का मेरे पास मैसेज आता है कि भैया मैं blogging करना चाहता हूं लेकिन कैसे और कहां से शुरू करूं। तो ये एक प्रॉपर गाइडेंस वाला वीडियो होगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि blogging कैसे स्टार्ट करें। यूट्यूब पे बहुत सारे blogging के रिलेटेड कंटेंट आ चुके हैं, बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट Creator हैं जो कि अच्छा वीडियो डालते हैं, अर्निंग से रिलेटेड वीडियो डालते हैं। तो उन वीडियो को देखने के बाद ना बहुत लोगों को कॉन्फिडेंस आता है, उनका मन करता है कि मैं भी कुछ करूं, मैं भी blog बनाऊं, मैं भी blogging में कुछ करूं, लेकिन उन्हें पता नहीं होता है कि प्रॉपर कहाँ से शुरू करें और कैसे करें। तो आज का ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, बहुत ही वैल्यूएबल होने वाला है, जिसमें आप ये सारी चीज़ें जानेंगे स्टेप बाय स्टेप।
आगे बढ़ने से पहले मैं ये बता दूं कि अगर आपको blog स्टार्ट करना है, प्रॉपर गाइडेंस की ज़रूरत है और होस्टिंग तलाश रहे हैं कि कौन सा होस्टिंग अच्छा है, तो आप Bluehost के तरफ जा सकते हैं। इसमें आपको फ्री एसएसएल मिलता है, अगर एक साल का प्लान लेते हैं तो आपको फ्री डोमेन मिलता है और ये काफ़ी अच्छा होस्टिंग माना जाता है, ठीक है। और इसके अलावा अगर मेरे लिंक से आप Bluehost का होस्टिंग खरीदते हैं तो मैं प्रीमियम ग्रुप में आपको ऐड कर दूंगा, जहां पे आप मेरे से गाइडेंस, प्रॉपर गाइडेंस ले सकते हैं। उसके साथ साथ आप मेरे से फ्री थीम्स, फ्री प्लगइन्स भी ले सकते हैं। जब भी ज़रूरत पड़े आप मेरे से कोई क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो चलिए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
तो आज के इस अमेजिंग वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए। अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, जो कि बिल्कुल फ्री है। सबसे पहले तो आपको एक गुरु या मेंटर बनाना है, किसी को भी आप बना लो। ये जरूरी नहीं है कि मेरा वीडियो देख रहे हैं तो मुझे बनाओ, नहीं, बहुत सारे ऐसे अच्छे अच्छे यूट्यूबर और कंटेंट Creator हैं जिन पे आपको भरोसा हो, जिनका कंटेंट आपको अच्छा लगता हो, किसी एक को मेंटर बनाओ, ठीक है, और उन पे आप ट्रस्ट करो, किसी एक कंटेंट Creator पे। आपको मैं ये मल्टीपल नहीं बोलूँगा कि आप मल्टीपल चीज़ों को फॉलो करो, क्योंकि जितना ज़्यादा आप वीडियोस देखोगे ना, जितना ज़्यादा लोगों को आप फॉलो करोगे ना, उतना ज़्यादा कन्फ्यूजन होगा। इसीलिए सिर्फ आप एक मेंटर फॉलो करो और उनके ही वीडियो को फॉलो करो। वो जो जो टिप्स या गाइड बताते हैं वैसे ही आप आगे बढ़ो, वैसे ही आप blogging करो। लेट सपोज आपने किसी एक मेंटर को सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, उसके बाद जितने भी blogging से रिलेटेड कंटेंट Creator है ना, सबका अपना फ्री कोर्स है blogging से रिलेटेड। आपको पेड पे इन्वेस्ट नहीं करने की ज़रूरत है, क्योंकि फ्री मोर देन सफिशियंट है जहां से आप शुरू कर सकते हैं।
जैसे कि मैंने भी अपना एक पूरा कोर्स बनाया हुआ है blogging के ऊपर, जिसमें 10 वीडियो है। मेरे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओगे ना यहाँ पे, तो नीचे ये देखो, ये फ्री blogging कोर्स है, जहाँ पे 10 वीडियो स्टेप बाय स्टेप है, जहाँ से आप blogging सीख सकते हो। जब भी मेरे पास किसी का मैसेज आता है ना, मैं बोलता हूँ कि ये फ्री blogging कोर्स फॉलो करो, तो वो सामने से बहुत लोग बोलते हैं कि भैया मैंने बहुत सारा वीडियो देख लिया है। तो उनके लिए है कि आप इसको प्रॉपर स्टेप बाय स्टेप एक बार फिर से फॉलो करो, लेकिन इस बार आपके पास एक नोटबुक होना चाहिए और प्रॉपर नोट्स बनाओ। क्योंकि देखो क्या होता है एक्चुअली में, जब भी आप वीडियो देखोगे ना तो आपको सारा चीज़ समझ में आएगा कि हाँ मुझे ऐसे करना है, ऐसे करना है। लेकिन वहीं आपको एक घंटे बाद, एक दिन बाद पूछा जाएगा ना, तो आप बिल्कुल भूल गए रहोगे। इसीलिए आपको वो नोट्स बना लेना है। तो ऐसे आप किसी एक मेंटर का फ्री कोर्स पकड़ो, स्टेप बाय स्टेप देखो और उनके नोट्स बनाओ। बहुत लोग सीख भी लेते हैं, लेकिन फिर भी उनके अंदर झिझक रहता है कि मैं कौन से नीश में ब्लॉग बनाऊं, कहाँ पे मेरे को ज़्यादा इनकम होगा। तो देखो, जिनके भी आप कोर्स फॉलो करोगे, लेट सपोज मेरा फ्री कोर्स फॉलो कर रहे हो, तो वहाँ पे मैंने बताया कि कैसे नीश सेलेक्ट करना है अपने इंटरेस्ट के ऊपर। वैसे ही सब लोग बताते हैं, तो उसी के बेस पे आप एक सेलेक्ट करो और स्टार्ट करो। लेकिन बहुत लोग का मेन क्वेश्चन ये रहता है ना कि सामने से आप बता दो जिसमें ज़्यादा इनकम हो। तो भाई आपका ये सिंपल जवाब है मेरा कि आप यहाँ सीखने आए हो, यहाँ पे आप इनकम का मत सोचो, ये सोचो मैं कैसे सीखूं। तो सीखो कैसे, कोई सामने वाला बता देगा कि ये कर लो तो आप सीख जाओगे? नहीं सीखोगे ना, आपको खुद से करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप खुद से फाइंड करो, एक सेलेक्ट करो और उस पर काम करो। अभी आप जीरो पे हो ना, तो कुछ काम करोगे तो कुछ ना कुछ तो नॉलेज गेन होगा ना, या तो रैंक होगा या कुछ उसके बारे में आपको जानकारी मिलेगी। तो आपको नीश खुद से सेलेक्ट करना है। उसके बाद बहुत लोग का ये क्वेश्चन रहता है ना कि भैया मैं वर्डप्रेस पे बनाऊं या ब्लॉगर पे। तो मैं हमेशा रिकमेंड करता हूं कि आप वर्डप्रेस के ही साथ जाओ। ऐसा क्यों? क्योंकि देखो, अगर आप ब्लॉगर से भी शुरू करते हो ना, या मैंने भी ब्लॉगर से शुरू किया, तो कुछ दिनों के बाद वर्डप्रेस पे जाना ही होता है। तो क्यों ना आप वर्डप्रेस से ही शुरू करो, क्यों आप टाइम ज़्यादा ब्लॉगर पे लगाओ। तो अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट करने के लिए पैसे हैं ना, लाइक होस्टिंग वगैरह पे, तो आप वर्डप्रेस के साथ जा सकते हो। इससे ये होगा ना कि स्किल आपका गेन जल्दी जल्दी होने लगेगा वर्डप्रेस पे। वर्डप्रेस का एक वाइडर डिमांड है, तो आप वर्डप्रेस के साथ जा सकते हो। लेकिन बहुत लोग ऐसे होते हैं जिनके पास बिल्कुल भी पैसा नहीं होता इन्वेस्टमेंट के लिए, तो उनके लिए यह है कि आप ब्लॉगर के साथ जा सकते हो। ऐसा नहीं है कि ब्लॉगर के ब्लॉग रैंक नहीं करते, थोड़ा सा कस्टमाइजेशन और कोडिंग में मेहनत करना पड़ता है। लेकिन आपको मैं सजेस्ट करूंगा कि एक कस्टम डोमेन के साथ जाओ, blog spot डॉट कॉम के साथ मत जाओ, एक अपना कस्टम डोमेन ले लो और उसके साथ ब्लॉगर पे ब्लॉग बनाओ। अगर आपको वर्डप्रेस वर्सेस ब्लॉगर पे वीडियो चाहिए तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हो, जिसमें मैं पूरा डिटेल के साथ अपने एक्सपीरियंस के साथ बता दूंगा कि किसको ब्लॉगर पे शुरू करना चाहिए और किसको वर्डप्रेस पे शुरू करना चाहिए, क्या-क्या इनके फ़ायदे और नुकसान हैं। तो यहाँ तक तो हो गया कि आपने अपना नीश सेलेक्ट कर लिया, आपने अपना ब्लॉग लेट सपोज बना लिया या वो प्लेटफॉर्म चूज कर लिया ब्लॉगर या ये वर्डप्रेस। लेकिन आर्टिकल कैसे लिखे? बहुत लोग आर्टिकल लिखने से ही डरते हैं कि नहीं मेरे से नहीं होगा या बहुत हार्ड वर्क हो रहा है, क्यों ना मैं चैट जीपीटी या एआई टूल से लिख लूँ, क्यों ना मैं कॉपी पेस्ट कर लूँ। तो इसके लिए ये है कि आपको ऐसे चीज़ों को फॉलो नहीं करना है। फिर मैं बता रहा हूँ कि आप यहाँ सीखने आए हो ना कि कॉपी पेस्ट करने, तो थोड़ा सा आपको हार्ड वर्क तो करना ही पड़ेगा, इसमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। थोड़ा थोड़ा ही सीखो, लेकिन प्रैक्टिस करते जाओगे ना तो धीरे धीरे आप सीख जाओगे। आप ये सोचो कि एक साल के बाद मेरा ब्लॉग कैसा रहेगा, मैं कैसा कंटेंट राइटर रहूँगा, कैसे लिख पाऊँगा। आज का मत सोचो कि मेरे से आज नहीं लिखा गया, आप बस थोड़ा सा सीखो उसको। आपको चैट जीपीटी, कॉपी पेस्ट ये सब चीज़ों के चक्कर में नहीं पड़ना है। अगर आप कंटेंट राइटिंग अपने ब्लॉग के लिए सीखना चाहते हो तो मेरे इसी चैनल पे एक वीडियो है जो बहुत ही अमेजिंग वीडियो है, जिसको फॉलो करके आप इजीली कंटेंट लिखना शुरू कर सकते हो, सीख सकते हो। तो ये मेथड आप फॉलो कर सकते हो, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो आप थोड़ा सा लर्न करो, प्रैक्टिस करो, हार्ड वर्क करो और खुद से सीखो लिखना, क्योंकि आपको स्किल एक्वायर करना है, ना कि आपको ये चीज़ों को निगलेक्ट करके छोड़ के आगे बढ़ जाना है। यहाँ तक देखने के बाद, कोर्स फॉलो करने के बाद लोग माइंड मेकअप तो बना लेते हैं कि हाँ मैं ब्लॉग बनाऊंगा, मैं आर्टिकल लिखूंगा, लेकिन ये सोचते ही रह जाते हैं कि मैं लिखूंगा लिखूंगा। तो आपको ओवर थिंकिंग नहीं करना है। आपको सबसे पहले ये करना है कि एटलीस्ट एक ब्लॉग तो बनाओ, फिर सेटअप करना सीखो, अपना ब्लॉग सेटअप करो, फिर आर्टिकल लिखना सीखो और कम से कम डेली नहीं तो सप्ताह में एक आर्टिकल डालो अपने ब्लॉग पे। ज़्यादा मत सोचो। एटलीस्ट लेट सपोज आप मेरे को या किसी को भी रीच आउट करते हो किसी हेल्प के लिए, तो सामने से लोग पूछेंगे कि आपका ब्लॉग क्या है, कैसा आपने काम किया है। तो आपने बनाया रहेगा तभी तो आप सामने वाले को दिखाओगे या शो कर पाओगे। अभी आप सोचते ही रहोगे तो सोचने का कोई वैल्यू नहीं है जब तक आप कुछ एक्शन नहीं करते हो। तो आप ओवर थिंकिंग छोड़ो, एटलीस्ट एक ब्लॉग बनाओ और ब्लॉग सेटअप करके कंटेंट उस पर डालना शुरू करो। उसके बाद ये अगर हो गया ना तो आपको क्या करना है, बहुत सारे Facebook ग्रुप्स हैं, टेलीग्राम ग्रुप्स हैं, मेरा भी टेलीग्राम ग्रुप है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, वो ज्वाइन करो। वहाँ पे लोग या मैं नॉलेज शेयर करता हूँ, जिससे कि आप अपडेटेड रहोगे कि कौन से नीचे चल रहा है, एसईओ में, blogging में क्या-क्या चल रहा है, क्या-क्या मुझे सीखना चाहिए, ये आपको नॉलेज गेन होते रहेगा। तो जहाँ तहाँ टाइम वेस्ट करने से अच्छा है कि आप ग्रुप्स ज्वाइन करो, वहाँ पे देखो लोग क्या पूछते हैं, आप भी पूछो और नॉलेज को गेन करो और इस फील्ड से अपडेटेड रहो। उसके बाद आपको देखो घबराना नहीं है, हार्ड वर्क से नहीं डरना है, आपको शॉर्टकट फॉलो ही नहीं करना है। आजकल बहुत लोग वीडियो डाल रहे हैं, copy paste, tool website, web story, chat GPT site, ये सब के चक्कर में आपको बिल्कुल भी नहीं पड़ना। मेरा ये रिकमेंडेशन है ना कि आपको blogging सीखना है, उसके लिए आपको अपना कोर और फाउंडेशन है ना उसको स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, जो कि कभी ना कॉपी पेस्ट से आएगा, ना टूल साइट से आएगा, ना चैट जीपीटी से आएगा, ना वेब स्टोरी से आएगा। वो तभी आएगा जब आप एक प्रॉपर blog सेटअप करोगे, कंटेंट राइटिंग करोगे, उस पर कंटेंट डालोगे, उसका ऑन पेज एसईओ करोगे, बैकलिंक बनाओगे, उसका रैंकिंग देखोगे कैसे रैंक हो रहा है, तभी आपका फाउंडेशन स्ट्रांग होगा। तो इन सब चीज़ों के पीछे मत पड़ो कि शॉर्टकट में मुझे लाखों इनकम होने लगेगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। ये इनकम उन्हीं के होते हैं जिनका फाउंडेशन स्ट्रांग होता है। तो आपको ये है कि आपको शॉर्टकट के चक्कर में नहीं पड़ना है। बाकी अंत में देखो मैं ये बोलना चाहूँगा कि आपको सब चीज़ खुद करना है, कोई आपको हाथ पकड़ के नहीं बताएगा कि ये ये चीज़ें करो, ऐसे ऐसे करो, ये मैं साइट बता देता हूँ, ये मैं नीश बता देता हूँ, मैं एक कीवर्ड बता देता हूँ, इस पे बना लो और इनकम होने लगेगा। ऐसा रहेगा तो कोई क्यों बताएगा आपको कीवर्ड, वो खुद क्यों नहीं कर लेगा। समझ में आ रहा है ना आपको? तो आपको खुद से ही करना है। लोग, मैं या कोई भी मेंटर आपको गाइड कर सकता है, और गाइड का मीन्स होता है प्रोसेस, ये नहीं कि हाथ पकड़ के कोई बताएगा। तो इस ख्वाब में मत रहो कि मैं किसी को मैसेज करूंगा, मेरा हेल्प कर देगा हाथ पकड़ के, वो मुझे आगे बढ़ा देगा, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। आप प्रोसेस सीखो, प्रोसेस को फॉलो करो और प्रोसेस को इम्प्लीमेंट करना सीखो। तो इस वीडियो का कंक्लूजन मैं बता देता हूँ कि क्या-क्या आपको करना है अगर blogging सीखना है और कैसे सीखना है। सबसे पहले तो आपको एक मेंटर या गुरु बना लेना है और उन पे ट्रस्ट करना है आपको। उनका जो भी कोर्स है ना, फ्री कोर्स, आपको पेड पे नहीं जाना, उसको फॉलो करके आपको उसको नोट्स बनाना है कि क्या-क्या नोट्स है। फिर एक नीश डिसाइड करके ना उस पर आपको एक blog बना लेना है एटलीस्ट, क्योंकि blog बनाओगे तभी तो आपका जर्नी शुरू होगा ना। उसके बाद आपको कंटिन्यूअस लर्निंग करते रहना है, या तो वो कंटेंट के रिलेटेड हो या blog के रिलेटेड हो या एसईओ के रिलेटेड हो, आपको कंटेंट डालना ही डालना है। या तो डेली डालो या दो दिन के बाद डालो या एक सप्ताह के बाद डालो, लेकिन आपको अपने blog पे कंटेंट डालते रहना है। इससे ये होगा कि आप कंटिन्यूअस सीखते जाओगे। और आपको शॉर्टकट जैसे tools, website, copy paste, web story, ये सब चीज़ों पे आपको बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है। खुदा ना खास्ता एक रैंक हो जाएगा, कुछ इनकम होगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में वो सस्टेन कभी नहीं करेगा, दो चार महीना ही चलेगा। लॉन्ग टर्म में सस्टेन वो करेगा जो कि आपका नॉलेज होगा, जो आपका स्किल होगा, उसके बेस पे आप बहुत लंबा जा सकते हो। और अंत में ये है कि आपको सब खुद से करना है, आपको किसी के भरोसे नहीं बैठना है।
तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो नीचे कमेंट करके बताओ, और कोई सजेशन हो मेरे लिए तो वो भी कमेंट करके बता सकते हो। और, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जो कि बिल्कुल फ्री है। जैसा कि मेरा कंटेंट होता है, जो अमेजिंग कंटेंट बिल्कुल मैं फ्री में देता हूँ। Thank you so much.